साथियों, आज हम vakataka dynasty के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। वाकाटक राज्य या वाकाटक वंश, इसके बारे में बहुत कम लोगों ने सुना होगा, बहुत कम लोग जानते होंगे कि जो वाकाटक वंश है उसका शासन क्षेत्र किस, भारत के किस क्षेत्र में पड़ता था, उनका संस्थापक कौन था, ये जाति से क्या थे और इनका भारत की राजनीति में और भारत के इतिहास में क्या योगदान रहा। इस चीज को जानने के लिए हम ये पूरा लेक्चर देख, देखना है आप सभी को। और जब आप पूरा लेक्चर देखेंगे तो आप समझेंगे कि vakataka dynasty ने क्या बड़ा रोल किया। जैसे ही हम जनरल नॉलेज की कोई किताब उठाते हैं तो उनमें vakataka dynasty हुई, चालुक्य हुई, पल्लव हुई, उनके बारे में जो साउथ इंडियन डायनेस्टी हैं, साउथ इंडियन राजवंश हैं, उनके बारे में बहुत कम देखने को मिलता है, बहुत कम पढ़ने को मिलता है। और फिर जब कोई प्रश्न साउथ इंडिया से आता है तो वो ज़्यादातर बच्चों का गलत ही हो जाता है। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं वाकाटक वंश, और जिस प्रकार से साउथ इंडियन डायनेस्टी आएंगी उन्हें हम क्रम से पढ़ाते चलेंगे। ठीक है, कि जैसे सातवाहन पहले आए थे तो मैंने सातवाहन आपको पढ़ा दिया था, अब वाकाटक आए हैं तो अब वाकाटकों को पढ़ने वाले हैं। तो vakataka dynasty का क्या रोल रहा, इसका टाइमिंग क्या रहा और इसका शासन क्षेत्र क्या रहा, तो इन चीजों पर हम चर्चा करेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं Dileep Choudhary और आप मेरे साथ मेरे यूट्यूब चैनल पर उपस्थित हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> ये हमारा भारत है और इस भारत में जो विंध्याचल पर्वत पड़ता है, विंध्याचल पर्वत कहां पड़ता है? मध्य प्रदेश के आसपास। उसके दक्षिण में जो है ये वाकाटक राज्य फैला हुआ था। वाकाटक राज्य प्रारंभ में एक राज्य नहीं था, बल्कि ये सामंत स्थिति में थे। वाकाटक जो थे ये, वैसे मैं अगर इनकी बात करूं तो ये ब्राह्मण थे। जाति के कौन थे? ब्राह्मण, वाकाटक ब्राह्मण। ऐसे ही ये कुंतल राज्य पे जो कदम्ब शासन करेंगे वो कदम्ब भी ब्राह्मण है। ठीक है, सातवाहन भी ब्राह्मण थे और शुंग भी ब्राह्मण थे। ठीक है, अब यहां ध्यान देने की बात यह है कि वाकाटक जो ब्राह्मण थे वो प्रारंभ में सातवाहनों के क्या थे? अधीन थे। सातवाहनों का साम्राज्य भी दक्षिण में फैला था, नासिक के आसपास उनके काफी गुहा लेख मिले हैं। ठीक है, पढ़ते हैं हम तो जो है कि सातवाहन डायनेस्टी जो थी या सातवाहन साम्राज्य जो था उसके सामंत मात्र थे वाकाटक, और इनका शासन था विदर्भ, जिसको बरार कहते हैं वर्तमान में, बरार या विदर्भ, वो जो क्षेत्र आपके पड़ता है महाराष्ट्र के पूर्वी हिस्से में, ये विदर्भ या बरार के ये स्थानीय शासक थे। कौन? वाकाटक। और इनका गोत्र था विष्णु वृद्धि। कौन सा गोत्र था? विष्णु वृद्धि।
गोत्र, ठीक है। अगर इनके गोत्र की बात करें तो वाकाटक ब्राह्मण थे, और कौन से गोत्र के ब्राह्मण थे? तो विष्णु वृद्धि गोत्र के ब्राह्मण थे। प्रारंभ में ये सातवाहनों के क्या थे? सामंत थे। सातवाहनों के सामंत थे, ठीक है। जैसे ही सातवाहनों का पतन हुआ तो सातवाहनों के पतन के साथ वाकाटकों ने अपने राज्य को स्थापित करना स्टार्ट किया और साम्राज्य को बढ़ाना स्टार्ट किया, ठीक है। तो इनमें जो पहला शासक हुआ वो था विंध्य शक्ति, जिसे वंशकेतु भी कहा जाता है। ये विंध्य शक्ति जो था ये वाकाटक राज्य का संस्थापक था। क्या था? वाकाटक राज्य का संस्थापक। और ये बहुत ही मजबूत शासकों में शासक हुआ था। इसने क्या किया था, विदर्भ ये जो क्षेत्र है यहां पर तो इसका शासन था ही, लेकिन इसने इसके साथ साथ जो आपके विंध्याचल पर्वत यहां पे पड़ता है, विंध्याचल पर्वत, उस क्षेत्र को भी जीत लिया, विंध्य क्षेत्र को भी जीत लिया। और शायद है विंध्य क्षेत्र को जीतने के कारण ही इसका नाम विंध्य शक्ति पड़ा था, ठीक है। आ, बाकी इसका जो नाम था, मूल नाम तो वंशकेतु था, और विंध्य शक्ति इसका जो नाम पड़ा वो किसके कारण पड़ा? इसने चूंकि विंध्याचल पर्वत का एरिया जीता था इसलिए इसका नाम विंध्य शक्ति पड़ गया। तो ये काफी ताकतवर राजा हुआ विंध्य शक्ति। और इनका जो अभिलेख मिलता है अजंता से, वाकाटकों का अजंता जो अभिलेख मिला है वो Harishen ने लिखवाया था। किसने लिखवाया था? Harishen. ये एक बहुत बड़ा राजा हुआ था इस राजवंश में। तो इस Harishen ने अजंता में, अजंता कहां पड़ता है? औरंगाबाद महाराष्ट्र में वर्तमान में, ठीक है। वहां पे इनका एक अभिलेख मिला और उस अभिलेख में जानकारी मिलती है कि विंध्य शक्ति जो था ये इतना ताकतवर था कि ये जिस क्षेत्र पर चढ़ाई करता था उसे जीत लेता था और किसी की ये इतनी पावर नहीं थी जो इससे लोहा ले सके। यानी उसमें अतिशयोक्तिपूर्ण विंध्य शक्ति को काफी पावरफुल शासक बताया गया। हालांकि इस विंध्य शक्ति की क्या उपाधि रही ऐसा कोई उल्लेख नहीं मिलता है और इसका राज्याभिषेक भी संभवतया नहीं हुआ था, ठीक है। और इसने कोई बड़ी उपाधि भी धारण नहीं की थी, ठीक है। हालांकि ये एक स्थापित शासक हो पाया, इसका एक राज्य स्थापित राज्य था और इसका जो शासनकाल था वो 255 ईस्वी से और 275 ईस्वी के आसपास था। यानी गुप्त वंश अभी स्थापित नहीं हुआ है मगध में। गुप्त वंश जो हम पढ़ चुके हैं वो गुप्त वंश अभी इसके बाद में स्थापित होगा। गुप्त वंश स्टार्ट होता है 275 से और उससे पहले शासन कर चुका था विंध्य शक्ति। यानी ये जो क्षेत्र था इधर आपके ये वाला, इस क्षेत्र में विंध्य शक्ति ने अपना शासन स्थापित किया था। अब थोड़ा सा एक चीज मैं और बता देता हूं यहाँ पे कि इधर आपके सातवाहन शासन कर रहे थे, इसी प्रकार से पदम पवैया जो एक जगह है वर्तमान में मंदसौर के आसपास जो मध्य प्रदेश में, वहां पे नागवंश का शासन था। इसके साथ ही मथुरा पे भी नागवंश का शासन था और उनका एक राजा था भारशिव, ठीक है। इसी क्रम में यहाँ पे काठियावाड़ में शक शासन कर रहे थे और इधर आपके कुंतल में जो है कदम्ब वंश का शासन था, वो भी ब्राह्मण थे, ठीक है। और इधर मगध में अब गुप्तों का उदय होगा, ठीक है। मगध में किसका उदय होगा? गुप्तों का उदय होगा। तो थोड़ा समझ लिए। अब यहां देखिए, तो विंध्य शक्ति के बाद जो शासक बनेगा वो इसका बेटा बनेगा जिसका नाम था प्रवरसेन प्रथम। और इस प्रवरसेन की उपाधि मिलती है प्रवीर, इसे प्रवीर कहा गया है, क्या कहा गया है? प्रवीर कहा गया है प्रवरसेन प्रथम को। और इसका शासनकाल था 275 से 335, यानी इसके शासनकाल में चार गुप्त राजा हुए थे। पहला गुप्त राजा कौन था? श्रीगुप्त था, घटोत्कच था, चंद्रगुप्त प्रथम था और समुद्रगुप्त का शासन स्टार्ट होता है तब तक ये शासक रहता है। प्रवरसेन प्रथम का शासनकाल लगभग 60 वर्ष का रहा। और ये प्रवीर जो था इसने अपने जीवन काल में चार अश्वमेघ यज्ञ किए थे, चार अश्वमेघ यज्ञ। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा काम था, एक ही राजा के द्वारा चार अश्वमेघ यज्ञ किए गए। तो ये चार अश्वमेघ यज्ञ इसने किए थे। अब यहां पर एक विद्वान है केपी जायसवाल, काशी प्रसाद जायसवाल, इनका मत मिलता है कि जो प्रवरसेन प्रथम था ये उत्तर भारत का भी सम्राट था, यानी उत्तर भारत पर भी इसका पूरे पर अधिकार था। लेकिन केपी जायसवाल का जो ये मत है इसे अन्य इतिहासकार खंडित कर देते हैं। हालांकि इसने चार अश्वमेघ यज्ञ किए थे प्रवरसेन प्रथम ने, और चार अश्वमेघ यज्ञ इसने किए तो विद्वान जो हैं या इतिहासकार जो हैं वो कहते हैं कि इसने पहले अभियान में जो है ये मालवा के आसपास के क्षेत्र को जीता था। दूसरे अभियान में इसने कल इधर आपके विदर्भ के पूर्व का जो क्षेत्र है, इधर आंध्र प्रदेश का जो क्षेत्र है उसे जीता था। और तीसरे अभियान में इसने कुंतल के आसपास के क्षेत्रों को जीता और चौथे अभियान में इसने काठियावाड़ के आसपास के क्षेत्रों को जीता, यानी शकों को संभवतः इसने पराजित किया था। यानी इसने चार अश्वमेघ यज्ञ किए तो किसी न किसी विजय के उपलक्ष्य में अश्वमेघ यज्ञ इसने किए थे। किसने? प्रवरसेन प्रथम ने। ठीक है, तो प्रवरसेन प्रथम का नाम प्रवीर है, चार अश्वमेघ यज्ञ किए और केपी जायसवाल ने तो इसे संपूर्ण उत्तर भारत का सम्राट बताया। हालांकि ये संपूर्ण उत्तर भारत का तो नहीं, लेकिन मध्य भारत इसके कंट्रोल में पूरा था। मध्य भारत समझ रहे हैं, मालवा इसके कंट्रोल में था, विंध्याचल पर्वत के आसपास का जो क्षेत्र था, नर्मदा नदी के आसपास का जो क्षेत्र था, महाराष्ट्र का जो क्षेत्र था, उत्तरी आंध्र प्रदेश का जो क्षेत्र था, कुछ कर्नाटक का हिस्सा भी इसके कंट्रोल में था। तो इस तरह से इसका एक बड़ा राज्य था प्रवरसेन प्रथम का। कैसा राज्य था? एक बड़ा राज्य हुआ। अब यहां थोड़ा सा हम एक चीज समझेंगे कि इस राजवंश में पहला जो विंध्य शक्ति हुआ ये इस राजवंश का संस्थापक रहा। उसके बाद प्रवरसेन प्रथम इस राजवंश का शासक रहा। प्रवरसेन प्रथम की जैसे ही मृत्यु हुई ये राजवंश दो भागों में बटेगा बटेगा। उसका कारण था कि इसका एक बड़ा बेटा था जिसका नाम था गौतमी पुत्र और दूसरा बेटा था सर्वसेन। इसके अलावा भी इसके दो बेटे थे, यानी टोटल इसके बेटों की संख्या थी चार, चार बेटे थे इसके। ठीक है, इनमें प्रमुख है गौतमी पुत्र और सर्वसेन। गौतमी पुत्र चूंकि प्रवरसेन प्रथम से की मरने से पहले ही मर गया था, गौतमी पुत्र की पहले डेथ हो गई, इसलिए इसका बेटा राजा बनेगा रुद्रसेन प्रथम। अब यहां पर पोता शासक बन रहा है तो इसका एक चाचा जो था सर्वसेन वो पृथक से एक राज्य स्थापित कर लेता है। और वो राज्य कहां पे स्थापित करता है? तो वो राज्य स्थापित करता है विदर्भ के दक्षिणी क्षेत्र में, अकोला वर्तमान में पड़ता है महाराष्ट्र में। वहां पे एक जगह थी वत्सगुलम या वाशिम। कौन सी जगह थी? वत्सगुलम, जिसे वर्तमान में वाशिम कहते हैं। अकोला महाराष्ट्र में यह जगह है। यहां पर जो इसका चाचा है रुद्रसेन प्रथम का सर्वसेन, ये क्या करेगा, एक अलग वासीम शाखा की स्थापना करेगा। vakataka dynasty दो भागों में बटेगी, तो दूसरी शाखा कौन सी कहलाएगी, वासीम शाखा कहलाएगी। इन दोनों शाखाओं का जो संबंध है वो बहुत मधुर रहेगा। देखो ध्यान देने की बात यह है कि आप जब भी किसी राजवंश के दो हिस्से होते हुए देखते हैं तो संभवतः यह प्रतीत होता है कि इन दोनों में क्या रहा होगा, एक दूसरे के विरोधी रहे होंगे। लेकिन ये दोनों जो राज, राजवंश हुए, यानी एक तो मुख्य शाखा और दूसरी वाशीम शाखा, इसकी शाखा कौन सी हो गई, वाशीम शाखा। वाशीम शाखा क्यों कहा गया? क्योंकि इसने वाशीम के आसपास के क्षेत्रों पर इसका शासन था, जिसे उस समय वत्सगुलम कहते थे। वर्तमान में अकोला महाराष्ट्र में ये जगह है, ठीक है। और दूसरी इनकी मुख्य शाखा थी, और इस मुख्य शाखा का जो क्षेत्र था वो नंदीवर्धन था, नंदीवर्धन, ठीक है। ये नागपुर में पड़ता है वर्तमान में, नागपुर, यहाँ पे मुख्य शाखा का शासन था, ये इनकी राजधानी थी वाकाटकों की, ठीक है। तो गौतमी पुत्र की मृत्यु हो गई तो उसके बेटे को शासक बनाया रुद्रसेन प्रथम को, और इधर दूसरा बेटा प्रवरसेन प्रथम का शासक बना जिसका नाम था सर्वसेन। तो सर्वसेन ने एक दूसरी शाखा की स्थापना कर दी थी। उसके बाद क्या होता है, थोड़ा मैं एक बार यहाँ पे आ, एक बार केवल राजाओं के बारे में समझा दूंगा, नहीं तो इतने सारे राजा जो है वो बाद में आपके समझ नहीं आएंगे, ठीक है। तो पहले एक बार में इन राजाओं के नामों को कि इनमें आप क्या करें, आपको दिक्कत नहीं आए इसलिए मैं बता रहा हूं, तो ध्यान दे रहे हैं यहाँ पे। तो रुद्रसेन प्रथम जो था ये ये शासक बन गया। तो रुद्रसेन प्रथम मुख्य शासक का जो शाखा का शासक था, तो इसने अपने नाना, इसका नाना था यहाँ पे पद्मावती का शासक जिसका नाम था भारशिव, नागवंश का, उसकी सहायता से जो दो बेटे और थे ना प्रवरसेन प्रथम के, यानी इसके दो चाचा और थे, एक तो सर्वसेन था और दो चाचा और थे, उन दोनों चाचाओं को इसने हराया रुद्रसेन प्रथम ने और उनका क्षेत्र अपने कंट्रोल में कर लिया। सर्वसेन इसको, सर्वसेन को ये पराजित नहीं कर सका, ठीक है। उसके बाद जो है यहां पर इनकी थोड़ा सा संघर्ष देखने को मिलता है, लेकिन बाद में इनका कोई संघर्ष नहीं होगा, ठीक है, ध्यान दें। रुद्रसेन प्रथम के बाद पृथ्वीसेन शासक बनेगा, और पृथ्वीसेन जब शासक बनेगा तो उसके उधर के साइड में दूसरा राजा बनेगा, उसका नाम था विंध्य शक्ति द्वितीय। ये विंध्य शक्ति द्वितीय जो है ये पृथ्वीसेन के का एक तरह से मित्र था और इसकी नाम मात्र की अधीनता भी स्वीकार करता था। विंध्य शक्ति जो था दूसरा, वो पृथ्वीसेन की नाम मात्र की अधीनता स्वीकार करता था और इसने कदम्ब राजवंश को जीता था। इस कुंतल डायनेस्टी का राजा कंगवर्मन उस समय हुआ करता था, इसको पराजित किया था इन्होंने, ठीक है। और दूसरा फिर इसके बाद पृथ्वीसेन के बाद राजा हुआ रुद्रसेन द्वितीय। रुद्रसेन द्वितीय। अभी पृथ्वीसेन बहुत ताकतवर राजा था vakataka dynasty का, और इधर गुप्तों का उदय हो चुका था। तो पृथ्वीसेन के समकालीन गुप्तों का राजा हुआ चंद्रगुप्त द्वितीय। कौन हुआ? चंद्रगुप्त द्वितीय। तो चंद्रगुप्त द्वितीय क्या करता है, अपनी बेटी का विवाह इस पृथ्वीसेन के पुत्र से कर देता है, जिससे कि वह शकों का उन्मूलन कर सके भारत से। उस शकों का उन्मूलन करना था उसे काठियावाड़ क्षेत्र से। अब चूंकि इधर से गुप्त आक्रमण करेंगे और इधर से दक्षिण से कौन करेंगे, आपके वाकाटक आक्रमण करेंगे, तो ही काठियावाड़ से इनको भगाया जा सकेगा शकों को, ठीक है। इसलिए इस पृथ्वीसेन की बेटे रुद्रसेन द्वितीय के साथ चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य जो गुप्त वंश का शासक हुआ, उसने अपनी पुत्री का विवाह कर दिया, प्रभावती गुप्ता जो हमने पढ़ी थी, ठीक है। और उसके बाद उसके दो बेटे हुए, दिवाकर सेन और दामोदर सेन। दिवाकर सेन कम आयु में ही मर गया और दामोदर सेन जो था ये दूसरे प्रवरसेन द्वितीय के नाम से शासक बना, प्रवरसेन द्वितीय के नाम से शासक बना। इसी नाम का प्रवरसेन द्वितीय नाम का एक शासक इस वाशिम शाखा में भी हुआ था। वाशिम शाखा में भी एक प्रवरसेन द्वितीय शासक हुआ था जो काफी पॉपुलर राजा नहीं था। और उसके बाद एक कोई अज्ञात राजा हुआ था और इस अज्ञात राजा का जो शासनकाल था उस पर प्रभाव रहा प्रवरसेन द्वितीय का। और प्रवरसेन द्वितीय ने ये जो प्रवरसेन द्वितीय का जो बेटा था जो अज्ञात था, इसको शरण दी थी एक तरह से, ठीक है, शरण दी और इसके राज्य को इसने चलाया। दामोदर सेन या प्रवरसेन द्वितीय जो था इसने इसका राज्य चलाया था। बाद में उसका राजा देवसेन बन जाएगा, इसका राजा नरेंद्र सेन बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद पृथ्वीसेन इस राजवंश का अंतिम शासक रहेगा। पृथ्वीसेन के बाद इस राजवंश में कोई उत्तराधिकारी नहीं होगा, तो इसलिए ये राज्य किसके हाथ में चला जाएगा? Harishen के हाथ में चला जाएगा। और Harishen जो है वो इस प्रवरसेन प्रथम से भी बड़ा राज्य निर्माण निर्मित करेगा। तो वो थोड़ा सा हम समझने वाले हैं, उसको थोड़ा समझिए, ठीक है। तो मैंने अब तक जो आपको बताया वो ये बताया था कि जो vakataka dynasty थी वो विंध्य पर्वत के आसपास के क्षेत्रों में फैली थी। विंध्य पर्वत के दक्षिण में महाराष्ट्र का जो क्षेत्र था वो इनका मूल स्थान था और इनकी जो राजधानी थी वो कौन सी थी? नंदीवर्धन नागपुर। इनका संस्थापक कौन हुआ? विंध्य शक्ति हुआ, जिसका शासनकाल 255 से 275 ईस्वी हुआ। ये चूंकि विष्णु वृद्धि गोत्र के कौन थे? ब्राह्मण थे, ठीक है, ये चीज तो क्लियर है। अब इस विंध्य शक्ति के बाद राजा कौन हुआ था? प्रवरसेन प्रथम हुआ था। प्रवरसेन प्रथम को क्या कहा गया है? प्रवीर कहा गया है। और इसने एक उपाधि धारण की थी, जो उपाधि थी इसकी सम्राट की उपाधि। प्रवरसेन प्रथम के अलावा इस राजवंश में कोई भी शासक सम्राट की उपाधि धारण नहीं कर, करेगा पूरे की पूरी मुख्य शाखा में, ठीक है। वाशिम शाखा का Harishen इस उपाधि के योग्य रहेगा, हालांकि उपाधि ये भी धारण नहीं करेगा। तो ये जो पूरी इसकी मुख्य शाखा है, उधर की शाखा वाशिम शाखा होगी, क्योंकि उसके दूसरे बेटे, छोटे बेटे की थी, ठीक है। तो प्रवरसेन प्रथम को प्रवीर कहा गया है। इसने चार अश्वमेध यज्ञ किए और केपी जायसवाल ने इसे संपूर्ण उत्तर भारत का शासक कह दिया था, लेकिन ये नहीं था। इसका जो शासन क्षेत्र था वो देख लीजिए, इसने कौन कौन से क्षेत्रों को जीता? संभवतः काठियावाड़ के शकों को हराया, संभवतः मालवा के क्षेत्रों को जीता, संभवतः दक्षिणी कौशल को भी जीता इसने, और संभवतः ये विदर्भ के पूर्व का जो ये आंध्र प्रदेश का जो तटीय क्षेत्र था इस पर भी इसने कंट्रोल किया, और कुंतल राज्य के ऊपर का जो क्षेत्र था वो इसने कंट्रोल किया। किसने? प्रवरसेन प्रथम ने। तो यानी एक बड़ा शासक हुआ। चार अश्वमेध जिस राजा ने किए तो कोई वो छोटा राजा तो हो ही नहीं सकता। और इसकी उपाधि क्या रही थी? सम्राट की उपाधि रही थी। अब विद्वान ये तर्क देते हैं कि इसके राज, इसके प्रवरसेन प्रथम के बाद इसका राज्य दो भागों में बट गया था, इसलिए इन दोनों राजवंशों में कोई भी राजा इतना बड़ा साम्राज्य नहीं रखता था कि वो सम्राट की उपाधि धारण कर सके। और दोनों राजा एक दूसरे के अधीन आने आ, आते नहीं थे, क्योंकि दोनों भाई भाई थे तो बराबर की पदवी थी, ठीक है, तो एक दूसरे के नीचे कोई नहीं आ रहा था, इसलिए किसी भी इस, ना तो इस राजवंश में ना इस राजवंश में, दोनों में ही किसी ने सम्राट की उपाधि धारण नहीं की, ठीक है। तो अब आप यहां देखिए, प्रवरसेन प्रथम के मैंने आपको बताया चार बेटे, ठीक है, एक तो गौतमी पुत्र था, दूसरा सर्वसेन था, दो बेटे और थे। अब प्रवरसेन के मरने के बाद गौतमी पुत्र की मृत्यु तो पहले ही हो चुकी थी, इसलिए उसका बेटा राजा बनेगा रुद्रसेन प्रथम। इधर सर्वसेन था, सर्वसेन थोड़ा महत्वाकांक्षी था, इसलिए उसने एक वाशिम शाखा की स्थापना कर दी। वाशिम शाखा की स्थापना कहां की गई थी? ये वर्तमान में अकोला जो जगह पड़ती है, अकोला कहां पे है ये? महाराष्ट्र में। यहां पर इसने वासिम शाखा की स्थापना कर दी, ठीक है, किसने? सर्वसेन ने। तो ये इनका एक पॉपुलर शासक हुआ और ये 330 ईस्वी के आसपास राजा बना था, ठीक है। कब? 330 ईस्वी। अब ये 330 ईस्वी को आप ऐसे अनुमान लगाइए कि जब यहां पर चंद्रगुप्त प्रथम शासन कर रहा था, गुप्त वंश में कौन सा शासन कर रहा था? चंद्रगुप्त प्रथम शासन कर रहा था, तब इसने सर्वसेन ने वाशिम शाखा की स्थापना कर दी और यहां पे राजा बना रुद्रसेन प्रथम। रुद्रसेन प्रथम कब राजा बना? 335 ईस्वी में राजा बना। कब बना? 335 ईस्वी में राजा बना। तो ये जो रुद्रसेन था ना बच्चों, ये रुद्रसेन प्रथम, इसका समकालीन राजा हुआ गुप्त वंश का समुद्रगुप्त। कौन हुआ समकालीन राजा? समुद्रगुप्त हुआ, ठीक है। समुद्रगुप्त का नाम तो आपने सुना होगा। समुद्रगुप्त का शासनकाल 335 से 375 था, तो समुद्रगुप्त इसका समकालीन शासक हुआ, ठीक है। अब यहां समझिए, रुद्रसेन जो था इसके नाना का नाम था भारशिव। क्या नाम था इसके नाना का? भारशिव। और ये भारशिव कौन था? नागवंश का राजा था। अब नागवंश का प्रभाव कहां था? मैंने जब गुप्त वंश पढ़ाया था तो आपको मैंने बताया था पद्मावती क्षेत्र में और मथुरा के क्षेत्र में नागवंश का शासन हुआ करता था, ठीक है। तो उसका एक राजा था भारशिव। इस भारशिव की जो पुत्री थी वो रुद्रसेन प्रथम की मां थी। अब चूंकि ये जो नाग थे ये शिव जी की पूजा करते थे, शैव थे, इसलिए रुद्रसेन प्रथम भी कैसा हो गया? शैव, अपने नाना के प्रभाव में आकर के शैव हो गया। इस नाना का प्रभाव इस पर, नाना का प्रभाव में क्यों आया, उसका एक कारण था कि इसको रुद्रसेन प्रथम को अपने दो अन्य चाचाओं को हराना था जो विद्रोही हो गए थे, इसलिए रुद्रसेन प्रथम ने क्या किया, उन अन्य दो चाचाओं को हराने के लिए अपने नाना भारशिव की मदद ली और उन दोनों को हरा दिया, ठीक है। उनको हरा करके कंट्रोल कर लिया। यानी रुद्रसेन एक ज्यादा कह सकते हैं मजबूत शासक भी नहीं हुआ तो ज्यादा कमजोर भी नहीं हुआ, राज्य को बचा सका अपने को, ठीक है। उसके बाद रुद्रसेन प्रथम का बेटा राजा बना जिसका नाम था पृथ्वीसेन। क्या नाम था? पृथ्वीसेन। अब ये जो पृथ्वीसेन है ये एक पावरफुल राजा बनेगा, ये ताकतवर राजा बनेगा। ये क्या करेगा, ये जो वासीम शाखा का विंध्य शक्ति द्वितीय था इसके साथ अच्छे संबंध बनाएगा, ठीक है। यानी इसका भाई तो लगेगा, सॉरी चाचा लगेगा इसका पृथ्वीसेन प्रथम का विंध्य शक्ति द्वितीय। भाई रुद्रसेन प्रथम का चाचा सर्वसेन था, तो विंध्य शक्ति द्वितीय किसका चाचा हुआ? पृथ्वीसेन द्वितीय, पृथ्वीसेन का हुआ। तो पृथ्वीसेन क्या करेगा, अपने चाचा को राज्य बढ़ाने देगा, खुद नहीं लेगा कंट्रोल में, चाचा को भेजेगा कि आप जाइए आक्रमण करिए और ये जो दक्षिण का क्षेत्र है, कुंतल के आसपास का जो क्षेत्र है, कदम राजवंश का जो क्षेत्र है, उसे जीत लीजिए। और उस समय यहां पे शासन कर रहा था कुंतल राज्य में जिसका नाम था कंगवर्मन। तो ये कंगवर्मन को पराजित कर देगा। कौन करेगा इसको पराजित? विंध्य शक्ति सेकंड। कौन पराजित करेगा? विंध्य शक्ति सेकंड इस कंगवर्मन को पराजित कर देगा और इस क्षेत्र को जीत लेगा। तो इस क्षेत्र को जीतने के बाद कौन कंट्रोल में कर लेंगे? ये वत्सगुल्म्बा ही कर लेंगे, यही तो करेंगे क्योंकि इनके नजदीक पड़ रहा है। और ये साम्राज्य कहां बढ़ाएगा? अब देखो बुद्धि देखो, पृथ्वीसेन प्रथम ने दिमाग लगाया कि विंध्य शक्ति द्वितीय को तो मैं क्या दे दूं, ये दक्षिण का क्षेत्र दे दूं, इसके नजदीक पड़ेगा। और फिर खुद ने ऊपर कौशल के आसपास का क्षेत्र जीत लिया, जिसे हम कहा करते थे बघेलखंड। ये बघेलखंड किसको कहते थे? कौशल, यानी कि छत्तीसगढ़ के आसपास का जो क्षेत्र था उसे बघेलखंड कहते हैं। बघेलखंड का पठार भी आपने पढ़ा होगा। एक बुंदेलखंड है, बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश में पड़ता है, झांसी के आसपास का एरिया बुंदेलखंड कहलाता है। और बघेलखंड जो पड़ता है ये कहां पड़ता है? आपके छत्तीसगढ़ में पड़ता है, ठीक है। एक रुहेलखंड भी है जो बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद का जो एरिया है, यूपी का जो वेस्टर्न यूपी है ऊपर वाला, इसे रुहेलखंड कहते हैं। तो रुहेलखंड, बघेलखंड, बुंदेलखंड, समझ गए अंतर? बुंदेलखंड कहां है? बुंदेला। तो इसको ऐसे याद रखें, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी। तो झांसी वाली रानी, ठीक है, यानी लक्ष्मीबाई का प्रभाव झांसी पे था और झांसी को कहते बुंदेलखंड, क्लियर। और दूसरा है बघेलखंड। तो बघेलखंड कौन सा क्षेत्र है? कौशल में। कौशल कहां पड़ता था ये राज्य? छत्तीसगढ़ के आसपास का राज्य था, वहां पे उस क्षेत्र को कहते थे बघेलखंड। तो इसने बुद्धि लगाई पृथ्वीसेन ने, साम्राज्य विस्तार कैसे किया जाए, लड़कर नहीं साम्राज्य विस्तार कर सकते। अब चाहता देखो आजकल के शासकों में क्या ट्रेंड, वो टेंडेंसी चलती है, जैसे आज कोई पार्टी है और एक दूसरी पार्टी है, वो क्या करेंगे, एक दूसरे की टांग खींचेंगे। जैसे बीजेपी और शिवसेना एक दूसरे की टांग खींचते हैं, ऐसे ही और भी दल होते हैं जो एक दूसरे की टांग खींचते हैं। तो ये पृथ्वीसेन जो था इसने सोचा कि ऐसे टांग खींचने से काम नहीं चलेगा, है तो मेरा चाचा ही, यानी हम दोनों मिलकर उन्नति करते हैं। तो विंध्य शक्ति से कहा कि लड़ने जाओ। बड़ा राजा तो यही था पृथ्वीसेन, क्योंकि मुख्य शाखा का राजा था। तो विंध्य शक्ति को लड़ने भेजा। इसने किसको जीता? पहले कुंतल को जीता, यानी इसको आप ले लो, इसको दे दिया। फिर पृथ्वीसेन ने विंध्य शक्ति को वापस भेजा, किधर? ऊपर की ओर, कि अब तुम इसको जीत के आओ। तो बघेलखंड को जीता, इसको खुद के राज्य में मिला लिया, तो राज्य को एक बड़ा बना लिया। पृथ्वीसेन का प्रभाव बड़ा रहा। पृथ्वीसेन का प्रभाव कैसा रहा? अच्छा प्रभाव रहा। और इसका एक सामंत था जिसका नाम था व्याघ्रदेव। इसका एक सामंत था जिसका नाम था व्याघ्रदेव, और इसका शासन था छत्तीसगढ़ पे। छत्तीसगढ़ जो वर्तमान में है इसे क्या बोलते थे? बघेलखंड, बघेलखंड, ठीक है। इसका एक अभिलेख मिलता है, उसमें ये व्याघ्रदेव खुद को पृथ्वीसेन का सामंत बताता है, ठीक है। तो ये बघेलखंड का जो हिस्सा था ये पृथ्वीसेन के कंट्रोल में था, और उस समय यहां पे शासन कौन कर रहा था? समुद्रगुप्त। अब समुद्रगुप्त को पता था कि इनसे लड़ाई लेना, जो वाकाटक एक मजबूत डायनेस्टी थी, ताकतवर डायनेस्टी थी, इससे अगर समुद्रगुप्त लड़ाई मोल लेता तो उसको भी क्षति पहुंचती और वो अपना साम्राज्य विस्तार नहीं कर पाता। इसलिए समुद्रगुप्त ने इन वाकाटकों के संबंध में कोई निर्णय नहीं लिया, ना इनसे युद्ध किया ना इनसे मित्रता की, ठीक है, चल रहा है जो भी। जैसे ही समुद्रगुप्त के बाद राजा बना चंद्रगुप्त द्वितीय।
समुद्रगुप्त के राज, बाद राजा कौन बना? चंद्रगुप्त द्वितीय। तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने के पास के कंडीशन रही थी, मैंने आपको बताया था, इसकी एक भाभी थी, इसका एक भाई था रामगुप्त और उसकी पत्नी थी ध्रुव स्वामिनी। उस ध्रुव स्वामिनी को काठियावाड़ के शक राजा रुद्र सिंह तृतीय ने बुला लिया था अपने पास कि भाई इसको, वो युद्ध में हार गया था रामगुप्त कि भाई इसे मेरे पास भेज दो। तो चंद्रगुप्त गया और चंद्रगुप्त ने उसे मारा था, मैंने कहानी सुनाई थी आपको चंद्रगुप्त द्वितीय में। तो चंद्रगुप्त द्वितीय की शत्रुता शकों के साथ थी, तो शकों का उन्मूलन करना चाहता था चंद्रगुप्त द्वितीय, तो कैसे करे? तो इसने क्या किया, चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी बेटी प्रभावती गुप्ता का विवाह कर दिया। किसके साथ कर दिया प्रभावती गुप्ता का विवाह? इस रुद्रसेन के साथ। प्रभावती गुप्ता, इसका एक ताम्रपत्र मिलता है, पूना ताम्रपत्र, पूना ताम्रपत्र, ठीक है। प्रभावती गुप्ता किसकी पुत्री थी? इस चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी। कुबेर नागा, कुबेर नागा, कुबेर नागा इसकी माता का नाम था। और एक कुबेर नागा कौन थी? नागवंश की थी, ठीक है। कुबेर नागा कौन किसकी थी? नागवंश की थी। तो प्रभावती गुप्ता का जो विवाह है वो रुद्रसेन द्वितीय के साथ किसने कर दिया? पृथ्वीसेन ने कर दिया। क्लियर है? तो रुद्रसेन शासक बन गया। रुद्रसेन कम समय तक ही शासक रह पाया, उसके बाद उसकी मृत्यु हो गई। इतिहासकारों का मानना है कि रुद्रसेन ने ही चंद्रगुप्त द्वितीय की शक विजय में योगदान दिया था और उसी अभियान में ये लड़कर मारा गया था, लेकिन ऐसा कोई प्रूफ नहीं मिल पाया है। और जब ऐसा प्रूफ नहीं मिल पाया तो हम नहीं मान सकते कि रुद्रसेन द्वितीय शकों के साथ लड़ने गया था। जैसे इसकी मृत्यु हुई तो इसके दो बेटे थे, एक का नाम था दिवाकर सेन और दूसरे बेटे का नाम था दामोदर सेन, ठीक है। दिवाकर सेन कुछ समय तक शासक रहा और उसके बाद इसकी मृत्यु हो गई, तो राजा बन गया दामोदर सेन। और दामोदर सेन जो राजा बना वो किस नाम से राजा बना? प्रवरसेन द्वितीय के नाम से राजा बना। अब जब प्रवरसेन द्वितीय के नाम से राजा बना दामोदर सेन, तो ये छोटा था, बालक था ये, इसलिए प्रभावती गुप्ता ने इसके राज्य पर संरक्षण, इसके राज्य को अपने संरक्षण में ले लिया था। प्रवरसेन द्वितीय के राज्य को किसने संरक्षण में लिया? प्रभावती गुप्ता ने। अब चूंकि प्रभावती गुप्ता के पिता का नाम चंद्रगुप्त द्वितीय था, इसलिए प्रभावती गुप्ता ने इस राज्य को, जो ये राज्य था दिवाकर सेन वाला और दामोदर सेन वाला, इसको चलाएं कैसे, इस vakataka dynasty को चलाएं कैसे, उसको अनुभव इतना नहीं था, इसलिए उसने अपने पिता चंद्रगुप्त द्वितीय से मदद मांगी थी। और चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपने योग्य मंत्रियों को, अपने योग्य मंत्रियों को कहां भेज दिया? रुद्र, इसके आपके प्रभावती गुप्ता के पास भेज दिया, वाकाटक राज्य को चलाने के लिए भेज दिया, ठीक है। अब देखिए चंद्रगुप्त द्वितीय चाहता तो इसे अपने राज्य में विलय कर सकता था, क्योंकि उसकी पुत्री तो थी वहां पे शासन कर रही थी, तो ये विलय कर सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। नीति ये नहीं कहती कि किसी राज, किसी राज्य का जो शासक जिसका नहीं है उसको हड़प लिया जाए, तो नीति का अनुसरण इन शासकों ने किया। देखो कितने प्यार से शासन कर रहे हैं, इसीलिए तो इस टाइमिंग को जो है स्वर्ण काल कहा गया इंडिया का। कितने प्यार से शासन कर रहे हैं, ना इन दोनों भाइयों में झगड़ा है, ना इन दोनों डायनेस्टीज में झगड़ा है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय क्या करता है, इस प्रवरसेन द्वितीय की मदद करता है, ठीक है। अब प्रवरसेन द्वितीय अपने नाना के प्रभाव में आ जाता है, भाई नाना हुआ चंद्रगुप्त द्वितीय इसका, तो नाना के प्रभाव में आकर के ये वैष्णव हो जाता है।
क्या हो जाता है? वैष्णव, ठीक है, भगवान विष्णु की पूजा करता है। उससे पहले के राजा क्या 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 थे? शैव थे। रुद्रसेन प्रथम क्या था? शैव था, ठीक है। और ये क्या हो गया? प्रवरसेन द्वितीय, ये हो गया वैष्णव। चंद्रगुप्त द्वितीय भी वैष्णव था, ठीक है। तो ये जो प्रवरसेन द्वितीय था ये वैष्णव हो जाता है। इसके बाद जो प्रवरसेन द्वितीय है ये एक काफी मतलब कह सकते हैं कि एक योग्य व्यक्ति हुआ और इसने क्या है, राज्य को बढ़ाने के बजाय, इसने राज्य को नहीं बढ़ाया, इसने उस राज्य को बचाए रखा और साहित्य में विशेष रुचि ली और एक महत्वपूर्ण ग्रंथ लिखा जिसका नाम था सेतुबंध। सेतु समझ रहे हैं, सेतु, राम सेतु, ठीक है। तो इसमें राम की लंका विजय का विवरण है, भगवान राम की लंका विजय का वर्णन है। तो किस पुस्तक में भगवान राम की लंका विजय का वर्णन है? सेतुबंध में। और ये सेतुबंध किसने लिखी थी? प्रवरसेन द्वितीय ने। ऐसा माना जाता है कि जब चंद्रगुप्त द्वितीय की मृत्यु हो गई, चंद्रगुप्त द्वितीय जब मृत्यु इसे मर गया, तो इसके मरने के बाद प्रवरसेन द्वितीय के दरबार में कालिदास भी आ गया था, कालिदास भी आ गया था। अब ये कैसे पता लगता है कि कालिदास प्रवरसेन द्वितीय के दरबार में आया? तो ये हमें पता लगता है कि कालिदास जो है इसने एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम था राम सॉरी मेघदूतम। मेघदूतम इसने एक ग्रंथ लिखा था। इस मेघदूतम को जो लिखा इसने वो वैदर्भी शैली में लिखा था। वैदर्भी यानी विदर्भी, ठीक है, विदर्भ का क्षेत्र था ना, तो विदर्भ में जो शैली स्थापित हुई उसे वैदर्भी शैली कहा गया। तो संस्कृत भाषा में इसने वैदर्भी शैली में इस मेघदूतम को लिखा था। तो इस चीज से ये लगता है कि कालिदास जो है ये इसके दरबार में रहा हो। दूसरा ये जानकारी भी मिलती है कि जो सेतुबंध ग्रंथ लिखा था प्रवरसेन द्वितीय ने, इसमें जो व्याकरण संबंधी जो अशुद्धियां थी उनको कालिदास ने ही दूर किया था, ठीक है। और कालिदास ने दूर करके इसको एक बेहतर ग्रंथ बनवाया था, प्रवरसेन द्वितीय ने लिखा था, ठीक है। ऐसे ही जो ये सर्वसेन जो राजा हुआ था, ठीक है, वाशिम शाखा का, इसने भी एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम था हर विजय। हर विजय नामक एक ग्रंथ लिखा था सर्वसेन ने, ठीक है। तो ये राजा दामोदर सेन जो था वो प्रवरसेन द्वितीय के नाम से शासक रहा। इसके शासन पर नाना का प्रभाव रहा। इसने अपने नाना की हेल्प की, मदद की, या प्रभावती गुप्ता ने मदद की, एक ही बात मान लो, इसकी मां थी, उसने मदद की और इन्होंने शकों को भारत से भगा दिया था, ठीक है। ये इनका जो है महत्वपूर्ण कार्य रहा था। उसके बाद दामोदर सेन जो था इसने एक बुद्धि लगाई, बुद्धि लगाई कि जो कुंतल थे ये इनके साथ अच्छे संबंध कैसे बनाए जाए। तो इसने क्या किया, कुंतलों का, कुंतलों के एक राजा था जिसका नाम था काकुत्स वर्मन। इस काकुत्स वर्मन की एक पुत्री थी जिसका नाम था अजीत भट्टारिका। इस अजीत भट्टारिका के साथ अपने बेटे नरेंद्र सेन का विवाह करवा दिया इसने। क्या किया, अजीत भट्टारिका के साथ नरेंद्र सेन का विवाह करवा दिया। अब देखो एक ध्यान रखना, काकुत्स वर्मन की एक बेटे का विवाह कुमार गुप्त के साथ भी हुआ था।
गुप्त वंश के शासक कुमार गुप्त के साथ हुआ और दूसरा विवाह किसके साथ हुआ? नरेंद्र सेन के साथ हुआ। तो अब ध्यान रखना, कुमार गुप्त और नरेंद्र सेन जो हैं, इन दोनों के बीच बहुत अच्छे संबंध हो जाएंगे। गुप्त और वाकाटकों के बीच अच्छा कह सकते हैं कि एक मेल बन जाएगा, मेल मिलाप हो जाएगा, क्योंकि दोनों साड़ू हैं, कुमार गुप्त और नरेंद्र सेन। और दोनों के काकुत्स्थ वर्मन की पुत्री का विवाह हुआ था दोनों के। अजीत भट्टारिका का विवाह किसके साथ हुआ था? नरेंद्र सेन के साथ हुआ। लेकिन नरेंद्र सेन क्या करेगा? ये दिमाग लगाएगा। ये कब, जैसे कुमार, ये जब कुमार गुप्त जैसे ही कमजोर पड़ेगा ना, कुमार गुप्त की जैसे ही डेथ होगी, तो ये जो साम्राज्य होगा गुप्त साम्राज्य, वो कुछ समय के लिए अव्यवस्थित हो जाएगा। और जब अव्यवस्थित हो जाएगा तो ये क्या करेगा, अपने इस मेकल और मालवा के क्षेत्र को अपने कंट्रोल में कर लेगा, फटाक से जीत लेगा इसको। ठीक है, कौन जीतेगा? ये आपके नरेंद्र सेन। उस समय यहां पे शासन कौन करेगा मगध पर? तो उस राजा का नाम था स्कंदगुप्त। अब ये तो बहुत ताकतवर राजा था स्कंदगुप्त। तो तो स्कंदगुप्त क्या करता है, ये जो नरेंद्र सेन जो है क्या करता है, ये इस क्षेत्र को जीत लेता है, मालवा और मेकल के क्षेत्र को। बाद में स्कंदगुप्त इस पर आक्रमण करता है और इस क्षेत्र को अपने कंट्रोल में कर लेता है। यानी गुप्त और जो वाकाटकों के जो संबंध थे वो कुछ समय के लिए खटास में बदल गए थे। ठीक है, लेकिन बाद में कोई दिक्कत नहीं है, ज्यादा इनके बीच बड़ा कोई संघर्ष देखने को नहीं मिला। उसके बाद जो राजा बना उसका नाम था पृथ्वीसेन द्वितीय। कौन राजा बना? पृथ्वीसेन द्वितीय। तो पृथ्वीसेन द्वितीय कोई ज्यादा पावरफुल नहीं था। अच्छा, नरेंद्र सेन का एक महत्वपूर्ण काम और था। नरेंद्र सेन के समय एक आक्रमण हुआ था जिसका नाम था भवदत्त वर्मन। ये एक नलवंशीय राजा था, नलवंशीय शासक, और इसका शासन था बस्तर के आसपास, बस्तर में इसका शासन था। नाम था भवदत्त वर्मन, नलवंश का राजा था और इसने नरेंद्र सेन पर आक्रमण किया और इसको पराजित कर दिया और इसको अपनी राजधानी नंदीवर्धन भी छोड़नी पड़ी। यानी इसको यहां से भाग के दक्षिण में जाना पड़ा, इधर नीचे आ गया ये। कौन? नरेंद्र वर्मन हार गया। लेकिन बाद में जैसे ही भवदत्त वर्मन की मृत्यु हो गई थी तो नरेंद्र सेन ने इसे नलवंशीय शासकों को तो मतलब अपने क्षेत्र को तो पुनः प्राप्त कर लिया नंदीवर्धन को, और उसके साथ साथ इसे ये जो पूरा राज्यवंश था ये नलवंशीय, इसको खत्म कर दिया उसने। ठीक है, और दूसरा एक राज्य था त्रैकुटक, त्रैकुटक राज्य, ये भी नलवंश के पास था, इस राज्य को भी जीत लिया। तो यानी नलवंश को और त्रैकुटक राज्य को किसने जीता था? इस नरेंद्र सेन ने जीता था। ठीक है, और नरेंद्र सेन के बाद पृथ्वीसेन राजा बना। पृथ्वीसेन ज्यादा कोई पावरफुल राजा नहीं हुआ और ये इस वंश का अंतिम राजा हुआ। ठीक है, इसके बाद इसका कोई पुत्र नहीं था, इसलिए ये राज्य किसमें विलय हो जाता है? आपके वाशिम शाखा में विलय हो जाता है और इसका उत्तराधिकारी हो जाता है Harishen. Harishen इसे अपने कंट्रोल में कर लेता है। अब देखिए, प्रवरसेन प्रथम के समय तो यह राज्य दो भागों में बटा था और Harishen के समय राज्य दोनों राज्य एक जगह हो गए थे। ठीक है, ध्यान देना, प्रवरसेन प्रथम के समय तो दो भागों में बट रहा है, चल रहा है दो भागों में, और फिर लास्ट में जाकर के Harishen के हाथ में ये पूरा पावर आ जाएगी। और Harishen क्या करेगा, दोनों राज्यों को मिला के और फिर बड़े राज्य को जीतेगा, इधर से लेके जीतेगा और सारा ये जो क्षेत्र है सारे कंट्रोल को कर लेगा, यहां तक का क्षेत्र, ठीक है। ये पूरा जो क्षेत्र है इसको कंट्रोल कर लेगा। ये पूरा मध्य भारत किसके कंट्रोल में रहेगा? Harishen. इसी Harishen ने अजंता में गुहा लेख लगवाया था और अजंता में जो 16 नंबर और 17 नंबर और 19 नंबर की गुफाएं जो मैंने गुप्तकालीन बताई थी वो इसी Harishen के समय बनी थी, ठीक है। किसने बनवाई थी वो? इसी Harishen ने बनवाई थी, ध्यान दीजिए। तो ये वाला जो शाखा है ये समाप्त हुई। दूसरी शाखा आती है सर्वसेन। तो सर्वसेन ने क्या किया था? प्रवरसेन प्रथम का ही बेटा था, इसने वासीम शाखा की स्थापना की। देखो बेटा, कुछ बच्चे ये सोच रहे होंगे कि ये राजवंश थोड़ा टफ लग रहा है, पहली बार इन नामों को सुन रहे हैं, लेकिन बच्चों अगर आपको परीक्षा में अच्छा रिजल्ट लेना है और आपको चाहिए कि मेरी भाई जनरल नॉलेज में मैं बहुत अच्छा से सीख जाऊं और जब कोई परीक्षा हो और उसमें मैं बहुत अच्छा स्कोर कर पाऊं, तो फिर आपको ये इतना सारा पढ़ना पड़ेगा। और अगर आप सोचते हैं कि शॉर्टकट में काम चले तो फिर लूसेंट पढ़िए और काम चलाइए, उसमें से आपके लगभग फिफ्टी, फिफ्टी फाइव परसेंट तक तो क्वेश्चन आप कर ही पाओगे, ठीक है। लेकिन अगर आपको ज़्यादा नंबर लाने, जनरल नॉलेज में पिचासी परसेंट नब्बे परसेंट तक पहुंचना है, उससे ऊपर पहुंचना है, तो फिर आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी तो पड़ेंगी, ठीक है। क्योंकि अगर आप पढ़ोगे नहीं तो फिर सीखोगे कैसे, और जब सीखोगे नहीं तो परीक्षा में हल कैसे करोगे प्रश्नों को। ये मैथ तो है नहीं कि दो प्लस दो बराबर चार है, फिक्स है, उसमें तो भाई दो प्लस दो बराबर चार है। अब यहाँ भी एक बार अगर आप इसको पढ़ लोगे तो ये भी मैथ की तरह आपके याद हो जाएगी। जैसे मेरे याद है, मैं भी ऐसे ही याद करता हूँ, तो आपके भी धीरे धीरे ये एकदम से याद होने लगेगी। पर आप थोड़ा सा इस पर मेहनत करो, ठीक है। जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसको कॉपी में नोट करो, उसको लिखो, लिख लिख के पढ़ो। एक बार में समझ नहीं आए तो वीडियो को दो बार देखो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, प्रवरसेन प्रथम का दूसरा बेटा सर्वसेन था। प्रवरसेन तो एक बड़ा राजा था, सम्राट था, और इसके कंट्रोल में ये बड़ा क्षेत्र आता था उस जमाने में, ठीक है। और इसका बेटा सर्वसेन हुआ। सर्वसेन किसका समकालीन था? चंद्रगुप्त प्रथम और समुद्रगुप्त का समकालीन था, ठीक है। इन पर कोई अभियान नहीं किया था इसने, समुद्रगुप्त ने, ध्यान रखना, दोनों ही राजवंशों पर कोई अभियान नहीं किया था, मुख्य शाखा पर भी और वाशिम शाखा पर भी। वाशिम शाखा का दूसरा एक ताकतवर राजा वो विंध्य शक्ति, और विंध्य शक्ति ने किसको जीत लिया था? कुंतल राज्य को जीत लिया था कंगवर्मन से, मैंने आपको बताया था। उसके बाद इस राज्य में प्रवरसेन द्वितीय नाम का एक राजा हुआ, जो ज्यादा कोई मोस्ट पॉपुलर नहीं था। उसके बाद एक अज्ञात शासक हुआ। ये जो शासक था अज्ञात शासक, इसका जो संरक्षण किया वो दामोदर सेन, या फिर इसका दूसरा नाम था प्रवरसेन द्वितीय। इस प्रवरसेन द्वितीय के अधिकार में ये मतलब संरक्षण में ये इसने कार्य किया था, लेकिन इसका क्या नाम था नहीं मिलता। उसके बाद देवसेन इसका बेटा हुआ और देवसेन शासन करता है 455 से 475, यानी इस टाइम पे भारत में शासन कर रहा था उत्तर गुप्त गुप्त वंश का स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त के समकालीन था देवसेन और नरेंद्र सेन, ये दोनों, ठीक है, ये दोनों समकालीन थे। उसके बाद देवसेन का बेटा राजा बनेगा Harishen, और मैंने इधर बताया आपको पृथ्वीसेन का बेटा कोई हो, होगा नहीं, तो इसलिए राज्य किसके पास चला जाएगा? Harishen के पास चला जाएगा, ठीक है। तो राजा कौन बन गया? Harishen. Harishen का शासनकाल क्या था? 475 से 515 ईस्वी, ठीक है, ये Harishen का शासनकाल था। अब Harishen का क्या रोल रहा? Harishen का रोल ये रहा कि इसने अजंता में 16 नंबर, 17 नंबर और 19 नंबर की गुफाओं का निर्माण कराया था, ठीक है। अजंता में इसने गुहालेख लिखवाया जिसमें इस पूरे वाकाटक वंश की जानकारी मिल जाती है। साथ ही इसने क्या किया, इधर से ये कलिंग के क्षेत्र पर देखो, वाकाटक शासकों में अगर कलिंग को किसी शासक ने जीता था तो वो राजा था केवल और केवल Harishen. इस Harishen ने ही इस कलिंग राज्य पर अधिकार किया था, बाकी कोई भी शासक vakataka dynasty का इस कलिंग पर अधिकार नहीं कर पाया था। तो कलिंग इसके कंट्रोल में था। ये जो दक्षिणी कौशल है यानी बघेलखंड का हिस्सा इसके कंट्रोल में था। मेकल, इधर मालवा, इधर काठियावाड़ तक का क्षेत्र आ जाता था। अगर मैं दक्षिण में बात करूं तो दक्षिण में कुंतल राज्य तक का इसका जो क्षेत्र था वो इसके राज्य में था। तो यानी इतना बड़ा राजा राज्य इसके कंट्रोल में उस समय था, ठीक है। ये जिस समय शासन कर रहा था Harishen, उस समय गुप्त वंश में कौन शासन कर रहा था? गुप्त वंश में शासन कर रहा था उस टाइम पे आपके नरसिंह गुप्त। कौन कर रहा था? नरसिंह गुप्त। तो नरसिंह गुप्त और बुद्धगुप्त के समकालीन ये राजा था, ठीक है। कौन? Harishen. क्लियर। तो Harishen एक काफी बड़ा राजा रहा और इसका साम्राज्य कहां से कहां तक फैला था? इधर बंगाल की खाड़ी से उधर अरब सागर तक, इधर विंध्याचल पर्वत और मालवा से लेकर के दक्षिण में कुंतल राज्य तक फैला हुआ था, ठीक है। इतना बड़ा साम्राज्य किसने बनाया था? Harishen ने। इतना बड़ा साम्राज्य तो प्रवरसेन प्रथम का भी नहीं था, क्योंकि प्रवरसेन प्रथम के पास ना कलिंग था, ना काठियावाड़ था और ना कंप्लीट कुंतल था। तो यानी इसके बीच बीच का जो क्षेत्र था, तो इसने तो उससे भी बड़ा राज्य स्थापित किया था। किसने? Harishen ने। किससे बड़ा? प्रवरसेन प्रथम का। तो प्रवरसेन प्रथम इनके राज्य में एक बड़ा राजा रहा था इस पूरे राजवंश में, जिसको सम्राट की उपाधि दी गई थी, ठीक है। ये इस राजवंश का सबसे ताकतवर राजा था जिसको प्रवीर कहा गया। चार अश्वमेध यज्ञ इसने किए थे, ठीक है। तो इस तरह से Harishen जो राजा था, इसके बाद इस, इस राजवंश का धीरे धीरे क्या हो जाता है? पतन हो जाता है, ठीक है। लेकिन इस राजवंश की भारत को एक मुख्य देन रही तो वो रही एक तो अजंता की गुफाएं इनकी देन रही, दूसरी वैदर्भी शैली, संस्कृत में जो वैदर्भी शैली है उसका विकास भी किसके समय हुआ? वाकाटकों के समय ही हुआ। इसके साथ ही ये एक न्याय संगत शासक थे। इस राजवंश में जो ये पृथ्वीसेन द्वितीय रहा, इसने एक उपाधि धारण की थी और इसकी उपाधि का नाम था परम भागवत, ठीक है। इसने परम भागवत की उपाधि धारण की। ये उपाधि गुप्तों की भांति ही थी। तो पृथ्वीसेन द्वितीय किसकी उपाधि धारण करता है? परम भागवत की करता है। तो इसने और राजाओं की तरह परम भागवत की उपाधि धारण की, सम्राट की उपाधि इन्होंने धारण की, ठीक है। तो यानी ये जो गुप्त राजवंश, सॉरी वाकाटक जो राजवंश था, इस राजवंश ने मध्य भारत में एक बहुत बड़े क्षेत्र पर कंट्रोल किया और बहुत बड़े क्षेत्र पर शासन किया। अगर मैं दक्षिण भारतीय राजवंशों की बात करूं तो उन सभी राजवंशों में वाकाटक सातवाहनों के बाद सर्वश्रेष्ठ शासकों में से आते हैं, ठीक है। सातवाहनों के बाद सबसे बड़ा राज्य अगर रहा तो वो वाकाटकों का रहा, और वाकाटकों का जो राज्य था वो बेहतरीन राज्य था उस जमाने का, ठीक है। तो ये एक बेस्ट राज्य था vakataka dynasty का, और वाकाटकों का जो गोत्र था वो विष्णुव्रती ब्राह्मण था, मैंने बताया था। संस्थापक-विंध्यशक्ति था। प्रथम शासक जो हुआ इनका वो विंध्य शक्ति हुआ और अंतिम शासक Harishen हुआ। अगर मुख्य शाखा के अंतिम शासक की पूछे तो पृथ्वीसेन द्वितीय हुआ, ठीक है। और अगर आपसे पूछे कि वा, किस वाकाटक शासक ने, किस वाकाटक शासक के साथ गुप्तों ने वैवाहिक संबंध बनाए, तो वो रुद्रसेन द्वितीय था। रुद्रसेन द्वितीय के साथ ही तो विवाह हुआ था प्रभावती गुप्ता का, और प्रभावती गुप्ता के पूना ताम्रपत्र से ये जानकारी मिलती है। उसने अपने आप को धारण गोत्र का बताया, यानी उसने पिता के प्रभाव में उसने शासन किया था, तो पिता का जो गोत्र है वो धारण किया था उसने, तो धारण गोत्र उसके लिए उसका उल्लेख मिलता है। तो इस तरह से ये वाकाटक राजवंश हमारा हुआ। अगर इसमें कुछ समझ नहीं आए तो आप आ, कमेंट के माध्यम से मुझे सूचित कर सकते हैं। इसके बाद मैं अगला जो चैप्टर लेके आ रहा हूं वो हूणों पर लेके आ रहा हूं कि हूण जो हमारे यहाँ विदेशी आक्रमणकारी हुए, और साथ ही हूणों के बाद जब हमारे यहाँ हूणों का आक्रमण हुआ तो भारत में कौन शासन कर रहा था, भारत में क्या प्रोसेस चल रहा था, वो सारा हम इस अभी अगले अगले लेक्चर के माध्यम से जानेंगे। तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। जय हिंद, जय भारत।